हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज हम इन तीन कलरों की वूल से और नीडल लिया हमने यहाँ पर नाइन नंबर, इससे बहुत ही सुंदर एक नीटिंग डिजाइन बनाएंगे। इस डिजाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, Cardigan में, jacket में, किसी में भी डालिए, सभी में डल के रेडीमेड से भी सुंदर डिजाइन बनता हुआ आएगा। तो चलिए सीख लेते हैं कि इन तीन कलरों की वूल से हमने इस डिजाइन को किस तरह से बनाया है। तो इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर देखिए बिल्कुल सिंगल धागे से टू के मल्टीपल में फंदे डाले। आप टू के मल्टीपल में फंदे डालिए और कोई भी बॉर्डर बना लीजिए। बॉर्डर बनाने के बाद यहाँ से मानिए डिजाइन की हमारी पहली सिलाई और सीधी सिलाई है। इसे हमने किस तरह से बनाना है, बॉर्डर बना के पहली सिलाई में आप सेकंड कलर लगाइए और इस यहाँ पर इस सिलाई को, पूरी सिलाई को सीधी साइड से ऐसे सीधा सीधा बना लीजिए। डिजाइन की पहली सिलाई सीधी सिलाई। तो ये देखिए हमने सीधी साइड से सेकंड कलर लगा के पूरी सिलाई को हमने सीधा सीधा यहाँ पर बनाते हुए कंप्लीट किया। डिजाइन की दूसरी सिलाई और उल्टी सिलाई। दूसरी सिलाई को किस तरह से बनाना थोड़ा सा ध्यान से देखिए। पहले फंदे को तो हम ऐसे ही उतारेंगे, धागा पीछे करेंगे। अब हमें क्या करना, एक दो दो फंदे छोड़ के यहाँ से हम नीडल डालेंगे, यहाँ पीछे से होल से नीडल डाल के एक फंदा यहाँ पर हम सीधा बनाएंगे। और अब हमें क्या करना है, ये दो फंदे हैं, इनको हमने इस तरह से बैक लूप से सीधा ही बनाना है, इस तरह से, इस तरह से। अब इन दोनों फंदों को गिरा देंगे, दो फंदे से हमारे दो फंदे ही बने हैं इस तरह से। अब अगले फंदे फिर से हम यहाँ एक दो, दो फंदे के यहाँ पीछे से हम नीडल डालेंगे इस होल से, फिर से एक फंदा यहाँ बनाएंगे हम, थोड़ा सा लूज फंदा बनाएंगे इसको। और अब इन दो फंदों को इकट्ठा हम बैक लूप से सीधा बनाएंगे। डिजाइन की हमारी ये दूसरी सिलाई है, उल्टी सिलाई है। इस सिलाई को हमने सीधा सीधा ही बनाना है। अगले दो फंदे के बाद में फिर से नीडल डालेंगे और एक फंदा यहाँ से निकालेंगे। अब एक ये और एक ये, दो फंदे यहाँ से हम बैक लूप से सीधा बनाएंगे इस तरह से, इस तरह से सीधा बनाएंगे और इन दोनों को निकाल देंगे। एक दो, अगले दो फिर से हम इसी तरह से ऐसे फंदा निकालेंगे और इसे हमने अब दो फंदों को बैक लूप से हमने सीधा बनाना है और इकट्ठा बनाना है यहाँ पर इस तरह से।
इस तरह से। अब इन दोनों को निकाल देंगे। अगला एक दो, दो के बाद यहाँ से नीडल डालेंगे और यहाँ पर फिर से हम अब एक ये और एक ये, दोनों फंदों को बैक लूप से हम फिर से हमने यहाँ पर सीधा बनाना, लास्ट वाले फंदे को अकेले को सीधा बनाना है। तो ये हमारी यहाँ पर डिजाइन की दूसरी सिलाई उल्टी साइड से बन के कंप्लीट है। डिजाइन की तीसरी सिलाई, तीसरी सिलाई को हमने किस तरह से बनाना है थोड़ा सा ध्यान से देखिए। फिर से हमने जैसे पहली सिलाई बनाई थी, दो दो सिलाइयों का डिजाइन है, जैसे पहली सिलाई बनाई थी, अब बेस वाला कलर लगा के फिर से हम पूरी रो को ऐसे सीधा सीधा बनाएंगे। सिर्फ दो सिलाई का डिजाइन है, इन्हीं दो दो रो को हम धागा चेंज करके रिपीट करते हुए जाएंगे और अपना सुंदर सा डिजाइन बना लेंगे। सभी फंदों को हम तीसरी सिलाई को पहली सिलाई की तरह ही बेस वाले कलर से अब हमने सीधा सीधा बनाना है इस तरह से। तो ये देखिए तीसरी सिलाई को पहली सिलाई की तरह ही बनाया। दूसरी सिलाई, दूसरी सिलाई ये यहाँ पर है, चौथी सिलाई, चौथी सिलाई को हमने दूसरी सिलाई की तरह ही बनाना। पहले फंदे को यहाँ से धागा पीछे करेंगे। अब क्या करना, एक दो, दो फंदे के पीछे से नीडल डालेंगे और सीधा फंदा निकालेंगे। अब फिर से एक ये और एक ये, इस तरह से बैक लूप से हमने यहाँ पर देखिए फिर से हमने सीधा फंदा इकट्ठा बनाना है इस तरह से। अब इन दो को गिरा देंगे, फिर से एक दो, फिर से यहाँ से नीडल डालेंगे इस तरह से, एक फंदा निकालेंगे। अब एक फंदा ये है, एक इससे अगला है, इन दो फंदों को हम यहाँ पर देखिए सीधा बनाएंगे इस तरह से, इस तरह से सीधा बनाएंगे। अब दोनों फंदों को गिराएंगे, फिर से एक दो, यहाँ से एक फंदा निकालेंगे, यहाँ से लूप, और अब ये एक और एक ये दो फंदे हैं जो इन्हें हमने यहाँ पर बैक लूप से फिर से इकट्ठा सीधा बना लेना है इस तरह से, इस तरह से। अब इन दोनों को गिराएंगे, फिर से एक दो, इसके पीछे से निकालेंगे हम इस तरह से, फिर से एक फंदा ये, एक इससे अगले वाला, यानी कि दो फंदों को इकट्ठा हम बैक लूप से ऐसे सीधा फंदा बनाएंगे इस तरह से, एक दो, अगला फिर से हम इस तरह से लूप निकालेंगे। अब एक और ये दो, दोनों फंदों को हमने यहाँ पर फिर से बैक लूप से ऐसे सीधा बनाना, लास्ट वाले फंदे को भी सीधा बनाना। तो ये फोर्थ सिलाई को मैंने सेम दूसरी सिलाई की तरह ही बना के कंप्लीट किया। तो इसी तरह से आपके पास थोड़ी थोड़ी जैसे वूल बच जाती है उनको यूज कीजिए और अपना इस तरह से डिजाइन बनाइए। अब फिर से हम जैसे पहली सिलाई बनाई थी, अब हमने तीसरा कलर लगाना, पहला ये बेस वाला है, दूसरा ये, फिर से हम ये बेस वाला लगाए, अब फिर से एक और अलग कलर लगाते हैं। तो मैं ये दो सिलाई और बता देती हूँ ताकि आपको कोई भी परेशानी न हो। तो ये, ये थर्ड कलर लगा के हम इसको हमने फिर से सीधा सीधा ही बनाते हुए कंप्लीट करना। जैसे पहली सिलाई बनाई थी हमने, सेम इसी तरह से इस सिलाई को भी बनाएंगे। तो अगर आपके पास प्रोजेक्ट बनाने के बाद थोड़ी थोड़ी वेस्ट वूल बच जाती है, वो धागे भी आपके यूज में आएंगे और एक रेडीमेड लुक में भी डिजाइन बन के आएगा। तो उन धागों को लगाइए और अपना प्रोजेक्ट बनाइए। तो ये फिर से मैंने पहली सिलाई की तरह ही पूरी सिलाई को सीधा सीधा बना के इसको कंप्लीट किया। अब आ गई है अगली सिलाई। अगली सिलाई पहले फंदे को तो उल्टा बनाइए या उतारिए, वो आपके ऊपर आपकी मर्जी है। अब फिर से एक दो यहाँ से पीछे से नीडल डालेंगे, लूप निकालेंगे। अब जो एक और दो, दो फंदे हैं इनको फिर से हम यहाँ पर इकट्ठा बनाएंगे और बैक लूप से सीधा बनाएंगे इस तरह से। ये सीधा बनाए, दोनों को गिराए, एक दो, फिर से यहाँ से एक लूप निकालेंगे और एक ये और एक ये, दो को हम यहाँ पर ऐसे सीधा बनाएंगे। फिर से एक दो यहाँ से लूप निकालेंगे और एक दो यहाँ से इस तरह से फिर से हम एक सीधा फंदा बैक लूप से दो का एक करेंगे, एक दो, इसके पीछे से होल से निकालेंगे लूप और अब इन दो फंदों को एक ये एक ये बैक लूप से यहाँ पर सीधा इकट्ठा बनाएंगे। अब एक दो फिर से सीधा बनाएंगे, फिर से एक दो इन दो के पीछे से बैक लूप से यानी कि सीधा फंदा बनाएंगे, लास्ट वाले फंदे को भी सीधा बनाएंगे। तो ये देखिए अलग-अलग धागे लगा के मैंने आपको ये डिजाइन बना के दिखाया। तो इसी तरह से आप अलग-अलग धागे लगाइए और डिजाइन बना लीजिए। अगर मैं इसको थोड़ा सा आपको बड़े में दिखाती हूँ कि डिजाइन का लुक किस तरह से आएगा। तो ये देखिए मैंने अलग-अलग धागे लगा के इस डिजाइन को बनाया। तो दो-दो सिलाई का डिजाइन है, इन्हीं दो-दो सिलाइयों को आप रिपीट कीजिए और अपना ये सुंदर सा रेडीमेड लुक में डिजाइन बना लीजिए। तो फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को आप बच्चों के स्वेटर में, Cardigan में, jacket में, किसी में भी डालिए, सभी में डल के देखिए बिल्कुल उभरा उभरा सा डिज़ाइन है, रेडीमेड लुक में बन के आएगा। जितना डिज़ाइन देखने में सुंदर है उतना ही बनाने में आसान है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा डिज़ाइन पसंद आए, बताने का तरीका पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। मिलती हूँ फ्रेंड्स अगली नई अच्छी सी वीडियो के साथ, तो बने रहे इसी तरह से आप हमारे चैनल के साथ।